औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट्स, आज हमारा chapter number one function and limits का लेक्चर नंबर टू है। ठीक है जी। आज के जो हमारे ऑब्जेक्टिव्स हैं इंडिपेंडेंट एंड डिपेंडेंट वेरिएबल, real line, define interval with types, ये आज के हमारे ऑब्जेक्टिव्स हैं लेक्चर नंबर टू के चैप्टर नंबर वन के। सबसे पहले इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट वेरिएबल देखते हैं। लास्ट लेक्चर में हमने देखा था कि y equal to f of x था। हम कहते थे कि x की वैल्यू खुद से इनपुट दें और y का आंसर एज ए आउटपुट आता है। और हमने ये भी देखा था कि जो x है, ये जो इनपुट है, ये इंडिपेंडेंट हम खुद से पुट करते थे और y का आंसर उस पर डिपेंड करके आता था। और मैंने ये भी बात की थी y equal to x square वाले कि अगर x की वैल्यू हम वन पुट करें तो y का आंसर वन का स्क्वायर कितना होगा, वन। इसी तरह x की वैल्यू टू पुट करें तो टू का स्क्वायर कितना होगा, फोर। y की वैल्यू क्या आ जाएगी, फोर। अब इधर देखें, जिस तरह की x की वैल्यू हम खुद से पुट करते जा रहे हैं, y का आंसर उसी तरह का आ रहा है। y का आंसर x की वैल्यू पे डिपेंड करके आ रहा है। जिस तरह की x की वैल्यू उसी तरह का y का आंसर, y का आंसर डिपेंड कर रहा है x की वैल्यू पे, मतलब इनपुट पर आउटपुट डिपेंड कर रही है। अच्छा जी, इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट वेरिएबल में x independent variable है और आउटपुट डिपेंडेंट वेरिएबल है। चलिए जी पढ़ते हैं जी। Let y is a function of x, y equal to f of x अगर एक फंक्शन हो। Here the variable x is called the independent variable और आर्गुमेंट, मतलब कि या इसको इंडिपेंडेंट वेरिएबल कहेंगे या आर्गुमेंट ऑफ f, मतलब फंक्शन की आर्गुमेंट भी कह सकते हैं, फंक्शन का इंडिपेंडेंट वेरिएबल भी कह सकते हैं। And the variable y is called the dependent variable of f, और जो y आपके पास है, ये वाला y, ये डिपेंडेंट वेरिएबल ऑफ f है। मेरा ख्याल है आप कोई कंफ्यूजन नहीं रही होगी, इसलिए मैंने इस टॉपिक को इंडिपेंडेंट डिपेंडेंट वेरिएबल को इससे हट के मजीद डेफिनेशन में भी लिख दिया। ये इसलिए लिखा है क्योंकि ये दो नंबर का शॉर्ट क्वेश्चन भी आ सकता है। कैसे क्वेश्चन आएगा, कहेंगे define independent and dependent variable, ठीक है, या कहेंगे कि what is independent and dependent variable, तो आपको ये सारा पता होना चाहिए।
ये आपने सारा लिख देना है। और ये जो आपने सारा पढ़ा है ये आप कोई भी एग्जाम्पल के तौर पर लिख सकते हैं। हाँ जी, क्लियर है जी। नेक्स्ट भी हमारा है real line. Real line, a line which is represented by the set of real numbers is called real line. Simple सी बात है कि आपने एक लाइन लेनी है, ये लाइन लगाई हुई है मैंने, इसमें set of points of real number, मतलब लाइन के ऊपर रियल नंबर शो कर दिए जाएं तो वो लाइन REAL LINE बन गई। फिर रिपीट करता हूं, अगर आपके पास एक लाइन है उसके ऊपर रियल नंबर शो कर दे तो REAL LINE बन गई। अब यहाँ पे मैंने दो तीन बातें जरा आपसे शेयर करनी है कि आपको पता होना चाहिए कि एक लाइन क्या है। लाइन जिसका कोई एंड पॉइंट नहीं होता, नो एंड पॉइंट, ठीक है जी। अब ये देखें, ये जो लाइन, ये इस लाइन को ऐसे भी शो कर देते हैं। अब कहां से आ रहा है नहीं पता, कहां तक जा रहा है नहीं पता, ठीक है जी। अब इसके ऊपर इधर जीरो लिख दें और इधर वन और इधर टू और इधर माइनस वन और इधर माइनस टू और इधर माइनस इन्फिनिटी और इधर पॉजिटिव इन्फिनिटी। अब मैं आपको ये बात बता दूं, ये जो इन्फिनिटी लिखी हुई है ना, ये जस्ट सिंबल है, ठीक है जी। हम कहते हैं ना कि नंबर नेगेटिव कहाँ से आए, हम कहेंगे नेगेटिव कोई छोटे से छोटा कोई ऐसा नंबर होगा जो हमें पता नहीं है, तो उसका हमने एक सिंबल दे दिया है नेगेटिव इन्फिनिटी। और इस तरह हम कहते हैं कि जीरो वन टू इन्फिनिटी तक जाते हैं, मतलब कहते हैं कि कोई बड़े से बड़ा ऐसा नंबर होगा जो हमें पता नहीं है, उसका हमने सिंबल दे दिया पॉजिटिव इन्फिनिटी। हाँ जी, क्लियर है जी। बस ये सिंबल है, ये इन्फिनिटी क्या है, सिंबल है बस, ऐसे नंबर का जो हमें पता नहीं है। इन्फिनिटी सिंबल है ऐसे नंबर का जो हमें पता नहीं है। अगर छोटे से छोटे नंबर का देखना है तो माइनस इन्फिनिटी, बड़े से बड़े नंबर का देखना है तो पॉजिटिव इन्फिनिटी। अच्छा जी, नेक्स्ट देखें भाई। अब ये आ गया लाइन। लाइन हमने बात की, इसका कोई एंड पॉइंट नहीं है। उसके बाद होता है जी रे। ये मैंने कहा अभी इधर ही डिस्कस कर दूं। रे का ओनली वन पॉइंट होता है, वन एंड पॉइंट, ठीक है जी। अब ये कैसी होती है, ये ऐसी होती है। अब ये देखें, ये इसका एक एंड पॉइंट पता है हमें, ये पॉइंट ए है फॉर एग्जाम्पल, और दूसरा पॉइंट कहां तक जा रहा है हमें नहीं पता, दूसरा हमें नहीं पता, जस्ट पहला पॉइंट का हमें पता है वो पॉइंट ए है। इसको कहते हैं रे, जिसका सिर्फ वन एंड पॉइंट हो। और एक होती है लाइन सेगमेंट, लाइन सेगमेंट में ये लाइन का हिस्सा होता है, सेगमेंट कहते हैं हिस्से को, ठीक है जी। अब ये देखिए ये लाइन है, लाइन का कोई एंड पॉइंट नहीं है, ठीक है जी। अब मैं इसके दो अंदर से पॉइंट ले लेता हूं। ये मैंने लाइन का हिस्सा चूज कर लिया, ये वाला, ये आपको मेरा ख्याल नजर आ रहा होगा। ये इसके दो एंड पॉइंट है, ये फॉर एग्जांपल इधर वन है और ये इधर टू है। तो मैंने वन से टू तक ये लाइन का हिस्सा ले लिया, लाइन सेगमेंट ले लिया। तो लाइन सेगमेंट के क्या होते हैं, दो एंड पॉइंट होते हैं, two end point, two end points. Simple सी बात है, जो लाइन है उसका कोई एंड पॉइंट नहीं, रे है उसका एक एंड पॉइंट है, और जो लाइन सेगमेंट है ये लाइन का ही हिस्सा होता है, इसके दो एंड पॉइंट होते हैं, दोनों पता होते हैं कि कहां से लेके कहां तक बात हो रही है। अब ये देखिए पहला पॉइंट है ये वन है, दूसरा पॉइंट है टू, हमें पता है पहले वन से स्टार्ट हो रहा है, टू से खत्म हो रहा है। ये सिंपल is that, ये पता है, दोनों पॉइंट पता है लाइन सेगमेंट में। नेक्स्ट भाई इंटरवल, ये मैं इसलिए सारी बातें कर रहा हूं क्योंकि ये नेक्स्ट आगे यूज होनी है इसी लेक्चर में। लाइन, रे और लाइन सेगमेंट, ये तीनों बातें यूज होनी है। अच्छा जी, नेक्स्ट भाई हमारे पास आ गया जी इंटरवल, लास्ट टॉपिक है हमारा। Any section of real line is called interval. ये डेफिनेशन लिखी है मैंने, ये थोड़ा सा हट के आपकी बुक के मैंने बताया क्योंकि आपकी बुक में जो बातें आनी है ना उसकी ये बेसिक बातें, इंटरवल आपको पता होगा तो फिर है। नेक्स्ट हमने पढ़ना है डोमेन एंड रेंज। जो हमने डेफिनेशन कल बात की थी वो हमने फंक्शन की डोमेन रेंज फाइंड करनी है। उसमें जब हम डोमेन रेंज बताएंगे ना तो उसमें INTERVALS लिखे होंगे, तो वो इंटरवल की टाइप्स, इंटरवल को टोटल हमें पता होना चाहिए कि क्या है, फिर ही हम इंटरवल बना सकेंगे ये किस तरह का बनना है, वरना आपने कंफ्यूज ही रहना है कि सर ये आपने कहाँ से कैसे बना दिया, ये क्या बन गया, ये क्या हो गया। तो इसलिए मैंने ये इसमें शामिल किया है टोटल टॉपिक, ताकि आपको पहले ही पता चल जाए कि ये इंटरवल है क्या और ये कैसे बनाए जाते हैं और ये कितनी टाइप्स के होते हैं, ताकि आपको अवेयरनेस हो इस हवाले से। Any section of real line is called an interval. इसको और भी कह सकते हैं subset of the real line is also called interval. ये कोई भी आपके पास REAL LINE है जो अभी हमने पढ़ी है, इसका कोई भी सेक्शन ले लो, कोई भी सबसेट ले लो, वो इंटरवल ही होगा। सिंपल इंटरवल की डेफिनेशन क्या है, REAL LINE का कोई भी हिस्सा ले लो, कोई भी सेक्शन ले लो, कोई भी सबसेट ले लो, तो वो इंटरवल है। आगे इसकी टाइप्स देखते हैं। Types of interval, there are major two types of interval, finite interval, infinite interval.
मतलब एक फाइनाइट इंटरवल है जो पता है कि कहां से लेके कहां तक है, एक इनफाइनाइट इंटरवल है जिसमें क्या होगा, हमें पता नहीं होगा कहां तक बात जा रही है। या तो ऐसे होगा कि कहां से बात आ रही है पता नहीं, कहां तक जा रही है पता नहीं, मतलब शुरू वाला नंबर भी नहीं पता, एंड वाला भी नहीं पता। या इनफाइनाइट इंटरवल में पता ऐसा होगा कि एक पॉइंट तो पता है, दूसरा पता ही नहीं। सिंपल इनफाइनाइट इंटरवल में हमें कोई ना कोई एम्बिग्यूटी रहेगी कि, कि कहां से बात शुरू हो रही है, कहां तक जा रही है, या कहां तक जा रही है, या कहां से आ रही है। मतलब कि इनफाइनाइट वाला थोड़ा बहुत रहेगा, मतलब कि इनफाइनाइट में कुछ ना कुछ इनफाइनाइट होगा जो हमें पता नहीं होगा, मतलब इन्फिनिटी जरूर शामिल होगी। इनफाइनाइट इंटरवल में इन्फिनिटी जरूर शामिल होगी, वो नेगेटिव हो पॉजिटिव हो, कुछ ना कुछ हो, इनफाइनाइट इंटरवल में होगी। और जो फाइनाइट इंटरवल है इसमें नहीं होगी, इसमें पता होगा। ठीक है जी। फाइनाइट इंटरवल में लाइन सेगमेंट होगी, दोनों एंड पॉइंट पता होंगे। और जो इनफाइनाइट है इसमें हमारे पास रे और लाइन के रिलेटेड बात होगी। इनफाइनाइट में रे और लाइन के रिलेटेड, और जो फाइनाइट इंटरवल है ये लाइन सेगमेंट के मुतल्लिक। फाइनाइट इंटरवल में लाइन सेगमेंट मतलब दोनों एंड पॉइंट पता होंगे, और इनफाइनाइट इंटरवल में जस्ट हमें रे या लाइन का वो होगा। रे में वन एंड पॉइंट पता है, दूसरा नहीं पता, वो भी इनफाइनाइट हो गया। उसके बाद हमारे पास लाइन में कोई एंड पॉइंट नहीं पता, तो वो भी इनफाइनाइट हो गया। इस तरह करके हम मैंने आपको पहले ही बता दिया कि हम ये पढ़ने लगे हैं। फाइनाइट इंटरवल देखें जी, the interval corresponding to line segment is called finite interval. जो इंटरवल कॉरस्पॉन्ड करेगा, जो लाइन सेगमेंट से कॉरस्पॉन्ड करेगा, लाइन सेगमेंट जैसा होगा, वो फाइनाइट इंटरवल होगा। अब फाइनाइट इंटरवल की आगे तीन टाइप्स हैं जी, ये हम देख लेते हैं। Close finite interval, open finite interval, semi open. Semi को हाफ भी कहते हैं, सेमी ओपन कह लो, हाफ ओपन कह लो, एक ही बात है। Semi close, half close, semi मतलब हाफ। अच्छा जी, इसके फाइनाइट इंटरवल में बात की कि लाइन सेगमेंट से रिलेटेड होना है, और इसकी तीन टाइप्स हैं, close finite, open finite interval और semi open, half open, semi closed, half closed interval. लो जी, फर्स्ट टाइप पढ़ते हैं फाइनाइट इंटरवल की। A finite interval is said to be closed if it contain both of its end point. Low ji, and point कौन कंटेन करता है? लाइन सेगमेंट, जिसमें दोनों एंड पॉइंट होते हैं। अच्छा, ये मैंने जनरल लिखा हुआ है एग्जांपल के तौर पे, that is अब ये देखो ए और बी, इसका मतलब है ए शामिल है, बी भी शामिल है। इसको मैंने इस तरह लिख दिया, ये देखिए जरा, x belongs to real number, मतलब कि जाहिर सी बात है ये REAL LINE का ही हिस्सा लिया गया, REAL LINE के ऊपर ही बात होनी है, REAL LINE का हिस्सा ले लो, लाइन सेगमेंट ले लो तो फाइनाइट इंटरवल, उसमें से बात हो रही है। अब वो कह रहा है ए और बी के दरमियान x है, वो रियल नंबर कोई भी हो सकता है, वो ए के इक्वल भी हो सकता है और बी के इक्वल भी हो सकता है, ये इधर इक्वल है। अब उसने ये जो लिखा है ना ये वाला, इसको मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पे लिख के दिखाता हूँ। इधर ये देखो जी, ये मेरे पास फॉर एग्जाम्पल लाइन सेगमेंट है, मैं कहता हूँ इधर है वन, इधर है टू। अब मैं कहता हूँ ये वन भी शामिल करना है, तो वन शामिल करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इधर क्लोज की तरफ कर देना पड़ेगा, वन की तरफ ये ब्रैकेट को बंद कर देना है। फिर टू भी मैंने कहना शामिल करना है तो टू भी इसी तरह बंद कर देना है। तो इसका मतलब ये हुआ वन भी शामिल है, टू भी शामिल है, और उनके दरमियान जो नंबर है ना ये वाले, मतलब के zero point one point one, sorry एक मिनट जरा, एक मिनट मैं अभी रेज कर देता हूँ इसको, हम दोबारा पढ़ लेते हैं। ये देखें जी, ये one point one, one point two, one point three, ये सारे नंबर क्या हैं, ये वन और टू के दरमियान है। हमने फिर बात दोबारा मैं रिपीट कर देता हूं कि वन और टू भी शामिल हैं, वन भी शामिल है, टू भी शामिल है, और उसके दरमियान वाले नंबर भी शामिल हैं। तो ये हमारे पास हो गया क्लोज्ड इंटरवल। क्लोज इंटरवल जो होता है उसमें हमने जो नंबर लिखने हैं उसकी तरफ ब्रैकेट क्लोज कर देनी है और बड़ी ब्रैकेट क्लोज करनी है, स्क्वायर ब्रैकेट इसको कहते हैं, स्क्वायर ब्रैकेट, बड़ी ब्रैकेट, ठीक है जी। अच्छा जी, नेक्स्ट वही open in open finite interval. A finite interval is said to be open, it does not contain both of its end point. अब ये लाइन सेगमेंट से रिलेटेड है, लेकिन हमने बोथ जो एंड पॉइंट हैं जरूर, लेकिन हमने वो शामिल नहीं करने। ये देखें जी उसको कैसे लिखना है, ये मैंने इधर बता दिया। ए और बी जो है, ए और बी शामिल नहीं, देखो ये मैंने ब्रैकेट दूसरी तरफ कर दिया इसका, ये ए और बी शामिल नहीं है, इसका मतलब ए और बी शामिल नहीं है, लेकिन ए और बी के दरमियान वाले एलिमेंट शामिल हैं, इसको ओपन कह देंगे, मतलब बाउंड्री शामिल नहीं है। हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, या ब्रैकेट को ऐसे करके लिख दो या छोटी ब्रैकेट में लिख दो, ठीक है जी। तो एक ही बात है, ये दोनों जो मैंने ओपन फाइनाइट इंटरवल में मैंने जो लिखा है ऐसे लिख दो ऐसे लिख लो, एक ही बात है। X belongs to real number, वो आप देखो जरा ये वाला, इसका कहता है कि x जो है वो a से ग्रेटर है और b से लेस है। अब मैं फिर वही ले लेता हूँ, अब मैं कहता हूं ये देखें, ये वन है, ये टू है। अब मैंने क्या कहना है, वन शामिल नहीं करना जी, टू शामिल भी नहीं करना है। इसका मतलब इसके दरमियान वाले एलिमेंट शामिल करने हैं, वो क्या है, one point one, one point two, इस तरह करके। अब इसको जब लिखना है ना कि वन भी शामिल नहीं है, बाउंड्री शामिल नहीं है, तो ये उसके दरमियान वाले शामिल है, तो हम इसको ऐसे लिखेंगे कि वन शामिल नहीं है, टू भी शामिल नहीं है, ठीक है जी। अब इसके दरमियान वाले नंबर शामिल हैं one point one, one point two वगैरह। तो ये ओपन इंटरवल को लिखने का ये मैंने वे आपको बता दिया। अभी तक जो बात की है वो क्लोज इंटरवल की बात की है और ओपन इंटरवल की बात की है। अभी बात करते हैं semi open, half open, semi close की। A finite interval is said to be semi open, semi close if it contain one end point. इसमें सिर्फ एक एंड पॉइंट हो बट not the other. याद रखिएगा कि फाइनाइट इंटरवल की बात कर रहे हैं, हमारे पास एक लाइन सेगमेंट है, ठीक है जी। लाइन सेगमेंट में दो एंड पॉइंट हैं, फॉर एग्जांपल वन और टू हैं। अगर तो ये दोनों शामिल कर देंगे तो ये क्लोज्ड फाइनाइट बन जाएगा, अगर दोनों शामिल नहीं करेंगे तो ओपन फाइनाइट बन जाएगा, अगर कोई एक शामिल करेंगे तो सेमी ओपन सेमी क्लोज्ड बन जाएगा। अब जरा देखिएगा पहले वाले में इधर देखें, इसमें देखें पहले, बस इसमें देखें ए शामिल है, बी शामिल नहीं है। मैंने पहले बात की कि जिसको शामिल करना है उसकी तरफ ब्रैकेट को क्लोज कर देना है, जिसको तुझे नहीं शामिल करना ब्रैकेट को दूसरी तरफ कर देना है। अब ये देखो जो ओपन ब्रैकेट है ना, ओपन वाली, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ये और ये दोनों एक जैसी हैं। अच्छा जी, हम इसको फिर ऐसे भी लिख सकते हैं। क्लोज को तो लिखने का एक ही तरीका है, सिर्फ ओपन को लिखने के दो तरीके हैं। अब ए से बी, अब ए इसमें शामिल है, बी इसमें शामिल नहीं है। अब उसने कहा कि x belongs to real number, real number में से कोई x होगा जो ए के इक्वल तो होगा लेकिन बी के इक्वल नहीं होगा। अब इसका मतलब है कि x ए हो सकता है, बी नहीं हो सकता, और ए और बी के दरमियान कुछ भी हो सकता है। अब इधर जो है इसका मतलब ये है कि ए ओपन है, बी क्लोज्ड है, ए ओपन है, बी क्लोज्ड है, x belongs to real number. ये दोबारा देख लो, x greater than ए का मतलब है ए एक्स जो है वो ए से बड़ा होगा, बी के बराबर होगा या बी के छोटा होगा। अब मैं दोनों की अलग अलग बता देता हूँ। चलो इसमें से अगर मैं देखूं तो तो मैं इसको लिखूंगा वन शामिल है, टू शामिल नहीं है, तो ये बन गया वन से टू तक, वन से टू तक सेमी ओपन सेमी क्लोज, इसमें वन भी शामिल है, इसके दरमियान वन पॉइंट वन भी शामिल है, लेकिन टू शामिल नहीं है। अब इधर आ जाएं इसके, इसका अगर open semi open semi close बनाएं, या ऐसे कह लें इधर सेमी ओपन है पहले, वन शामिल नहीं है, टू शामिल है, इसका मतलब है ये REAL LINE के ऊपर लाइन सेगमेंट आ गई, ये वन है ये टू है। इस इंटरवल को देखें वन शामिल नहीं है तो वन शामिल नहीं है। अब इसके दरमियान वन पॉइंट वन है तो ये शामिल है, जाहिर सी बात है इंटरवल में दरमियान वाले तो शामिल आने ही आने। अब इसमें टू भी शामिल है तो टू भी शामिल है जी। इसमें एक बाउंड्री शामिल नहीं है। मैं दोबारा सारी रिवाइज कर दूं, फाइनाइट इंटरवल में लाइन सेगमेंट के रिलेटेड बात होनी है, दो एंड पॉइंट के रिलेटेड बात होनी है, दोनों एंड पॉइंट शामिल हैं तो क्लोज्ड बन गया, दोनों एंड पॉइंट शामिल नहीं है ओपन बन गया। अगर दोनों में से कोई एक है दूसरा नहीं है तो सेमी ओपन सेमी क्लोज बन गया, या सेमी क्लोज सेमी ओपन बन गया, मतलब कि एक बाउंड्री शामिल है दूसरी शामिल नहीं है। अच्छा जी, नेक्स्ट हम चलते हैं जी इनफाइनाइट इंटरवल पे। इनफाइनाइट मैंने पहले बात बता दी कि रे और लाइन के रिलेटेड बात होनी है। The interval corresponding to ray and the real line, ray और real line is called infinite interval. जो इनके रिलेटेड बात होगी वो इनफाइनाइट में आएगी। पहले देखिए इसमें भी तीन बातें हैं, पहले क्लोज इनफाइनाइट, फिर ओपन इनफाइनाइट, फिर both open and closed infinite. अच्छा जी देखेंगे पहले वाला, if a belongs to real number then the set minus infinity से ए। इसको कैसे लिखेंगे कि ये जो x belongs to real number है, माइनस इन्फिनिटी से ए तक का मतलब ये है, देखिए जरा इधर, ये माइनस इन्फिनिटी, ये इधर फॉर एग्जांपल हमारे पास है ए, तो मैं कहता हूँ माइनस इन्फिनिटी से ए तक जाना है। अब इसमें उसने क्या किया, ए को शामिल कर लिया है, ए को जब शामिल कर लिया तो ए भी शामिल हो गया, तो माइनस इन्फिनिटी से ये नहीं पता हमें माइनस इन्फिनिटी कहाँ तक जा रही है, तो इसके दरमियान वाले नंबर भी पता है, माइनस इन्फिनिटी नहीं पता। तो अब जरा देखिएगा इधर माइनस इन्फिनिटी से ए तक का मतलब ये है कि माइनस इन्फिनिटी तो आना ही नहीं ना, इन्फिनिटी तो नंबर ही नहीं है, तो ये कभी भी क्लोज आना ही नहीं है, इन्फिनिटी हमेशा ओपन इंटरवल में आनी है। आगे फिर जो ए एक नंबर पता है हमें, ठीक है, ये रे के रिलेटेड बात हो रही है, रे में एक एंड पॉइंट पता होता है। अब अगर उसको मैं क्लोज्ड कर दूं, पता है मुझे कि ये ए शामिल है, तो ये क्लोज इनफाइनाइट हो गया, ये माइनस इन्फिनिटी से ए तक।
आगे दूसरा जो है ए से इन्फिनिटी तक, आप जरा देखें ये ए से इन्फिनिटी तक जा रहा है। अब इसमें ए भी शामिल है और इसके दरमियान भी शामिल है, इन्फिनिटी तो शामिल होना ही नहीं है। तो इसका जो इंटरवल बनेगा ए क्लोज्ड बन गया से पॉजिटिव इन्फिनिटी। अब ए क्लोज्ड हो गया, जो एक पता है नंबर वो क्लोज्ड हो जाए तो क्लोज इनफाइनाइट, मतलब इनफाइनाइट में इन्फिनिटी जरूर आनी है। एक आ जाए, एक साइड पे आ जाए, इधर आ जाए या इधर आ जाए, ये दोनों साइडों पे आ जाए तो इनफाइनाइट हो गया। अब क्लोज्ड में मैंने क्या किया, कोई एक रे ली, क्लोज्ड में भी रे लेनी है, ओपन में भी रे लेनी है, और जो तीसरी टाइप है इसमें लाइन लेनी है, इसमें रे, दूसरे में भी, तीसरे में भी रे। अब ये आपने पता चल जाएगा कि क्लोज में भी रे लेनी है, ओपन में भी रे लेनी है, लाइन में दोनों तरफ इन्फिनिटी होनी है। अच्छा ये next are called closed ray और क्लोज्ड हाफ लाइन। ये जो आपके पास है ये क्लोज्ड रे या क्लोज्ड हाफ लाइन है, ठीक है जी। Open infinite interval, open ray या ओपन हाफ लाइन। अच्छा जी, if a belongs to real number the set minus infinity to a, वही ऊपर वाली भी बात लिखी हुई है ये वाली, लेकिन इसमें ए को क्या कर दिया, ओपन कर दिया। तो ये देखो इसमें x less than a आ गया, इक्वल वाली ऑप्शन नहीं आई। ये देखिए ऊपर इक्वल वाली ऑप्शन मौजूद थी, इधर नहीं है। अब इसको कहेंगे x less than a, इस ऊपर वाले को क्या कहना था, x less than a और equal to a, x a के इक्वल भी है और लेस भी है। इधर क्या है, अब जो हम पढ़ रहे हैं ओपन में x less than a, अब ए से इन्फिनिटी तक, अब इसका मतलब है ए शामिल नहीं है जी। देखो ओपन इंटरवल वाली बात लिखी है, x belongs to real number, x greater than a are called open rays या ओपन हाफ लाइन। इसको मैं जरा थोड़ा सा और वाज़ेह कर देता हूँ। ये देखें, ये अगर माइनस इन्फिनिटी है, इधर कोई ए है और इधर कोई पॉजिटिव इन्फिनिटी है। अगर हम लें यहाँ से ये दरमियान वाला और ए शामिल नहीं करना, माइनस इन्फिनिटी से ए के दरमियान बस नंबर ये वाले ये वाले, तो आ गई हो ओपन। अब जब ए शामिल नहीं करना, ए से बड़े इन्फिनिटी तक लेने हैं, ये दरमियान वाले शामिल करने हैं ये वाले, तो ये भी आ गई ओपन, तो ये दूसरे वाला आ गया। नेक्स्ट भाई, both open and close infinite interval. The entire line R is a infinite interval that is both open and closed. जो इंटायर REAL LINE है, ये टेक्निकल बात है, ये ओपन भी और क्लोज दोनों एट the same time कहलाएंगे, ठीक है जी। इसको जरा मैं वाज़ेह कर दूं, ये माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी तक होती है, ये आपकी पूरी REAL LINE है, ठीक है जी। लो जी हमने इसको क्लियर कर दिया, ज्यादा परेशान होने वाली बात नहीं है, सिंपल बात है कि REAL LINE जो है माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी तक है, माइनस इन्फिनिटी भी ओपन ओपन आना है, इन्फिनिटी भी ओपन आना है, ठीक है जी। ये देखो, और ये REAL LINE पूरी बन गई। अच्छा ये मैंने बेटा आगे ना इसकी समरी बनाई हुई है, ये देखिएगा जरा, ठीक है जी, टेबल ऑफ समरी। ये मैंने फाइनाइट और इनफाइनाइट को अलग अलग लिखा हुआ है, ठीक है जी। ये देखो मैंने ए से बी, ए से बी ओपन लिखा हुआ है, इसको ऐसे लिखना है, ये ओपन है, ये मैंने इसको ज़्यादा शो कर दिया, ठीक है जी। अब आप क्या कर सकते हैं, ये लाइन सेगमेंट मैंने ले ली इधर, ठीक है जी। ये ए से बी, ए भी शामिल नहीं है, बी भी शामिल, देखो ये आपको ओपन नजर आ रहा होगा। फिर मैंने ये क्लोज ले लिया, ये इसको ऐसे लिखना है, ये क्लोज्ड है। ये देखो ए और बी मैंने क्लोज, ए और बी बाउंड्री शामिल है। ये मैंने वही जो बातें की हैं वो बार बार वही रिपीट कर रहा हूँ। अब ये देखो ये ए क्लोज्ड है, बी ओपन है, मतलब ए शामिल है बी शामिल नहीं है, तो ये सेमी ओपन सेमी क्लोज्ड है, सेमी क्लोज्ड सेमी ओपन, ठीक है जी। इस तरह भी लिख सकते। ओपन को लिखने के दो चांसेस हैं। अब ये देखो इधर एक्स में ए हो सकता है, ए से बड़ा भी हो सकता है, बी से छोटा हो सकता है, बी नहीं हो सकता। हाफ क्लोज्ड हाफ ओपन, ये देखो ए क्लोज्ड हो गया, ये भी शामिल है, इसके दरमियान भी शामिल है, ये बी शामिल नहीं है। अब ये देखो इधर ए ओपन हो गया, बी क्लोज्ड हो गया, ए ओपन बी क्लोज। अब ये देखो एक्स जो है ए से बड़ा है, बी से छोटा है, बी के इक्वल भी है, हाफ ओपन हाफ क्लोज, ये ओपन आ गया, ये शामिल नहीं है, ये दरमियान वाला शामिल है, बी भी शामिल है। अब इसी तरह हमने ये इनफाइनाइट पढ़ लेने हैं। अब ये देखो हमने जो तीन पढ़ चार पढ़े हैं वो सारे वाज़ेह लिख लिखे हुए हैं। अब ए से इन्फिनिटी, ए से इन्फिनिटी, ये देखो ए शामिल नहीं है, इन्फिनिटी तो होना ही नहीं, तो ये ओपन बन गया, एक्स ग्रेटर देन ए, ठीक है जी, x greater than a, a से इन्फिनिटी तक, ये ए शामिल नहीं है, ए से इन्फिनिटी तक जा रहा है। फिर ये ए क्लोज्ड आ गया, ठीक है जी। और इन्फिनिटी ओपन है, दो तरफ दो तरह लिख सकते हैं, ओपन को दो तरह लिख सकते हैं, ये इसको इस तरह लिखेंगे इंटरवल में, और ये क्लोज्ड होता है, और ये आपको पता है ये शामिल है, और ये भी शामिल है, और ये इन्फिनिटी तक जा रहे हैं। उसके बाद इनफाइनाइट है, ये देखिए इनफाइनाइट में <clears throat> next ये दोनों पढ़ लिए हमने। अब ये माइनस इन्फिनिटी से ए तक, ठीक है, पहले पॉजिटिव इन्फिनिटी वाले बात की, अब नेगेटिव इन्फिनिटी वाले, एक्स लेस देन ए, ये ओपन है, ए शामिल नहीं है, ये माइनस इन्फिनिटी से बात हो रही है, ठीक है जी। फिर उसके बाद ये ये वाला है x less than equal to a, अब ये क्लोज्ड हो गया, अब इसमें ए शामिल है और माइनस इन्फिनिटी से दरमियान वाला ए भी शामिल है और इसके दरमियान वाले भी। अब ये लास्ट वाला जो बोथ ओपन एंड क्लोज्ड, अब आप सोच रहे होंगे ये ओपन क्यों लिखा हुआ है। अब जो इन्फिनिटी के दरमियान बात हो सकती है वो क्लोज्ड भी हो सकती है। हम यहाँ पे कहेंगे कि ये ओपन भी हो सकता है, इसके दरमियान क्लोज्ड बात भी ले, ये जनरल बात होगी, जनरल में सारी बातें आ जाती हैं। X belongs to real number, ये बोथ ओपन एंड क्लोज, तो ये मैंने लिख दिया, ये REAL LINE के ऊपर, ठीक है। इसमें हम कोई से भी दो पॉइंट लगा के इसको क्लोज कर सकते हैं। मतलब सिंपल, ये आपने बस देख लेने हैं कि समरी पढ़ लेनी है, सारे मैंने अच्छे से डिफाइन कर दिए, अब आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगी इंशाल्लाह। तो आप जब भी हम डोमेन रेंज पढ़ेंगे तो आपको सारा कुछ क्लियर होगा। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।